Hello friends, welcome to my channel Tech Adda for success. इस वीडियो में हम लोग देखेंगे BARC में जो वैकेंसी आई हुई थी भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर में, जिसका एडवर्टाइजमेंट नंबर ये था stipendiary category one post और कैटेगरी टू पोस्ट के लिए एनआरबी तारापुर कलपक्कम में। तो इस वीडियो में हम लोग देखेंगे stipendiary कैटेगरी वन सभी ब्रांचों के लिए सिलेक्शन प्रोसेस, एग्जाम पैटर्न और किस बुक से कैसे तैयारी करें, और लास्ट में सिर्फ मैकेनिकल का लास्ट ईयर कट ऑफ के बारे में डिस्कस करेंगे, कितना कट ऑफ गया था। उससे सभी ब्रांचों को आइडिया मिल जाएगा कि अदर ब्रांच का भी कितना जा सकता है, क्योंकि सिविल मैकेनिकल में बराबर सीट है, तो सीट और ब्रांच पे भी डिपेंड करता है कट ऑफ। उसके बाद stipendiary category one two post के लिए सिलेक्शन प्रोसेस और एग्ज़ाम पैटर्न के बारे में बात करेंगे, और लास्ट में वीडियो के लास्ट में हम लोग देखेंगे कि सैलरी कितना मिलता है पहले साल, दूसरे साल और दो साल के बाद। stipendiary कैटेगरी वन और कैटेगरी टू पोस्ट के लिए नेचर ऑफ ड्यूटी क्या होती है। BARC एनआरबी ये एडवर्टाइजमेंट नंबर है, इसका स्क्रीन इन स्क्रीन आउट का लिस्ट आ चुका है, मैंने उस पर वीडियो भी बनाया है, तो वो आप लोग देख लीजिएगा। उसमें exam centre के बारे में जिनका स्क्रीन आउट किया है उसको मेल करना है, किस मेल पे करना है उसके बारे में उस वीडियो में मैंने बताया है। इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल में कितने कैंडिडेट हैं, तो वो वीडियो ज़रूर देख लीजिएगा। अगर आप लोग नहीं देखे हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा उसका लिंक, और मेरे telegram ग्रुप से भी आप लोग जुड़ जाइएगा ऐसे ही वीडियो पाने के लिए। मेरा चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अब सबसे पहले देखते हैं stipendiary कैटेगरी वन पोस्ट के लिए ऑल ब्रांच के लिए एग्ज़ाम पैटर्न और सिलेक्शन प्रोसेस। सिलेक्शन प्रोसेस में रिटन टेस्ट है, उसके बाद interview होगा और फाइनल जो सिलेक्शन होगा interview के बेसिस पे होगा। देखिए यहाँ पे लिख रखा है interview के बेसिस पे होगा, कोई वेटेज नहीं होगा रिटन टेस्ट का। रिटन टेस्ट में 40 क्वेश्चन आएगा ऑब्जेक्टिव, जिसके लिए एक घंटे टाइम मिलेगा। एक क्वेश्चन सही होने पे तीन नंबर मिलेगा और गलत होने पे एक नंबर कट जाएगा। मतलब इसमें नेगेटिव मार्किंग है।
अब बात करते हैं कि किस बुक से क्वेश्चन आता है। तो मैकेनिकल के दो तीन कैंडिडेट से मैंने बात किया, जिन्होंने 2019 में इसका लास्ट एग्ज़ाम हुआ था। तो 2019 में एग्ज़ाम हुआ था लास्ट, तो उसमें किस सब्जेक्ट से क्वेश्चन आया हुआ, किस बुक से क्वेश्चन आया हुआ था, तो मैक्सिमम 40 में से 30 के आसपास क्वेश्चन था आर एस खुरमी से और 10 के आसपास आर के जैन से था। तो आप लोगों को दोनों बुक पढ़ के जाना है मैकेनिकल वालों के लिए। और जो भी क्वेश्चन था डाटाबेस पे था, जैसे मैकेनिकल में पूछा था डिजाइन से कि रिवेट का मार्जिन कितना होता है, डाया और थिकनेस में क्या रिलेशन होता है रिवेट के। तो ज़्यादा आप लोग फोकस कीजिएगा आर एस खुरमी से, लेकिन आर के जैन को भी पढ़ के जाइएगा क्योंकि उससे भी क्वेश्चन आते हैं। जैसे मैकेनिकल का के लिए R S Khurmi R K Jain है, वैसे ही electrical, chemical, civil, electronics, instrumentation के लिए भी ऑब्जेक्टिव बुक आता है। आप लोग उसी बुक से पढ़ लीजिएगा, सफिशिएंट है उसके लिए। उसके बाद अब बात करते हैं मैकेनिकल का कट ऑफ कितना गया था। तो जनरल का कट ऑफ गया था 40 में से 36 क्वेश्चन, ओबीसी का 34 क्वेश्चन, एससी एसटी का 30 के आसपास। अब समझ सकते हैं जब 40 में से 36 क्वेश्चन कट ऑफ जा रहा है तो पेपर का लेवल इजी ही होगा। इसमें न्यूमेरिकल भी आता है लगभग में 40 से 50 परसेंट न्यूमेरिकल रहता है, छोटे छोटे न्यूमेरिकल रहता है फॉर्मूला बेस पे। अब देखिए रिटन टेस्ट का जो रिजल्ट आता है उसके बाद लगभग में एक मंथ टाइम मिलता है interview के लिए, ठीक। तो इसका final selection stipendiary category one post का interview के बेस पे होता है। और interview अगर आप बतलाएंगे तो 30 मिनट से एक घंटे तक होता है, नहीं बतलाएंगे तो पाँच या दस मिनट में भी ख़त्म हो जाएगा। और interview डिटेल से पूछते हैं। रिटर्न में बेसिक रहता है थ्योरी और डाटा बेस पे, लेकिन interview डिटेल से होता है इसमें। तो सबसे पहले interview में इंट्रोडक्शन होता है, उसके बाद पूछा जाता है कि कोई भी चार या पांच अपना फेवरेट सब्जेक्ट बतलाइए। तो आप लोग अच्छे से कम से कम चार सब्जेक्ट को तैयार करके जाइएगा interview में।
जो भी अपना फेवरेट सब्जेक्ट बतलाएँगे उसी में से वो लोग पूछते हैं। अगर आप बतलाते गए वो interview तीस से एक घंटे तक लेते जाएँगे। interview के पैनल में पाँच से सात आदमी होते हैं। अब बात करते हैं stipendiary training category two post के लिए सिलेक्शन प्रोसेस एग्ज़ाम पैटर्न के बारे में। तो इसमें सिलेक्शन प्रोसेस में तीन स्टेज होता है, stage one, stage two, stage three. Stage one में पचास क्वेश्चन आता है, एमसीक्यू क्वेश्चन रहता है, जिसके लिए एक घंटे टाइम मिलता है। मैथमेटिक्स के बीस क्वेश्चन रहता है, साइंस के बीस, जनरल अवेयरनेस के बीस क्वेश्चन रहता है। एक क्वेश्चन सही होने पे तीन नंबर मिलता है, गलत होने पे एक नंबर कट जाता है। और जनरल कैंडिडेट के लिए मिनिमम चालीस परसेंट नंबर लाना ज़रूरी होगा और अदर कैटेगरी के लिए मिनिमम तीस परसेंट नंबर लाना ज़रूरी होगा। इसमें क्वालिफाई करने के बाद आप लोगों को सेकेंड स्टेज में बुलाया जाएगा। सेकेंड स्टेज में पचास क्वेश्चन रहेगा, दो घंटे टाइम मिलेगा। एक क्वेश्चन सही होने पर तीन नंबर मिलेगा, गलत होने पे एक नंबर कट जाएगा। और stipendiary training category two post का फाइनल सिलेक्शन स्टेज टू के नंबर के बेस पे होता है। इसमें मिनिमम तीस परसेंट नंबर लाना ज़रूरी होगा जनरल कैटेगरी के लिए, और अदर जो भी कैटेगरी है उनके लिए मिनिमम बीस परसेंट नंबर लाना ज़रूरी होगा। उसके बाद स्टेज थ्री होता है स्किल टेस्ट। यह बस क्वालिफाइंग नेचर कराता है गो नो गो बेसिस पे। इसमें सीट के चार या पाँच गुना ज़्यादा बुलाया जाता है स्किल टेस्ट के लिए। देखिए इसका स्क्रीन आउट स्क्रीन इन का लिस्ट आ चुका है, तो इसका एग्ज़ाम जल्दी होगा, मान के चले कि एक महीने के अंदर इसका एग्ज़ाम हो जाएगा। और अब बात करते हैं कितना स्टाइपेंड मिलता है पहले और दूसरे साल category one category two post के लिए। कैटेगरी वन में पहले साल सोलह हज़ार मिलता है, कैटेगरी टू में पहले साल दस हज़ार पाँच सौ मिलता है, कैटेगरी टू में दूसरे साल अट्ठारह हज़ार मिलता है और कैटेगरी टू में बारह हज़ार पाँच सौ मिलता है दूसरे साल। उसके बाद दो साल के बाद कैटेगरी वन को साइंटिफिक असिस्टेंटशिप पोस्ट में ज्वाइनिंग मिलता है, जो कि लेवल सेवन पे का रहता है और एंट्री पे मिलता है चवालीस हज़ार नौ सौ। कैटेगरी टू में दो पोस्ट पे ज्वाइनिंग मिलता है, टेक्नीशियन भी टेक्नीशियन सी, जिसका लेवल थ्री लेवल फोर रहता है और सैलरी मिलता है इक्कीस हज़ार सात सौ, पच्चीस हज़ार पाँच सौ। इसका exam centre बनाएगा मुंबई और चेन्नई। आप लोग स्क्रीन आउट स्क्रीन इन वाला वीडियो ज़रूर देख लीजिएगा। Thanks friend.